ओ है वैबच्च्चो बच्चो यह जो दर्पंड या आईना है इसका उप्योग तो आप भी अपने घरों में करते हैं श्कूल जाते समय या बाहर जाते समय आप इस दर्पंड में अपने आपको देखकर तयार होकर बाहर निकलते century ये जो दर्पन का उपयोग हम अपने घरों में करते हैं ये समतल दर्पन है हम समतल दर्पन का ही उपयोग क्यों करते हैं क्योंकि इसमें हम वैसे ही दिखाई देते हैं जैसे की हम है क्या आप जानते हैं एक और प्रकार का भी दर्पन होता है गोलिय दर्पन गोली दरपण याने यदि हम काच का कोई खोकला गोला लिले और उसे अनुप्रस्त तल से काट दे तो उसके दो हिस्से हो जाएंगे हम उसका भीत्री हिस्सा भी देख पाएंगे और बाहरी भी उसकी जो भीतरी सता होती है वो अवतल की तरह कारे करती है और जो उपरी सता होती है वो उतल की तरह कारे करती है यदि इनकी सतहों पर पॉलिश कर दी जाए तो वो परावर्तक हो जाएंगी और दरपन की तरह वेवार करने लगेंगी तो जो भीत्री सता है वो अवतल दर्पन की तरह वेवार करती है और जो उपरी सता है वो उत्तल दर्पन की तरह वेवार करती है इन अवतल दर्पन और उत्तल दर्पन पे हमारे प्रतिविम कैसे बनते हैं इसे जानने के लिए चलिए हमें क्रिया कलाप करते हैं देखे ये है मेरे हाथ में स्टील का चमकदार कर्चुल ये तो आपके अपने घरों में भी होगा इसका उप्योग हम उत्तल दर्पन और अवतल दर्पन पे किस प्रकार के प्रतिविम बनते हैं इसको समझने के लिए करेंगे क्यूंकि इसका ये जो बाहरी सता आपको दिख है ये उत्तल दर्पन की तरह व्यवार करता है और ये जो भीत्री सता दिख रही है ये अवतल दर्पन की तरह व्यवार करती है तो चलिए हम इसमें प्रतिविम देखेंगे अब तो देखो बच्चों ये जो कर्चुल की भीत्री सता है ये अवतल दर्पन की तरह व्यवार की तरह तो देखे प्रतिविम कैसा दिख रहा है सीधा है और छोटा है तो देखा बच्चों आपने अवतल दर्पंड और उत्तल दर्पंड में हमें किस प्रकार के प्रतिविम दिखाई देंगे चूंकि उत्तल दर्पण में हमारा प्रतिविम सीधा और छोटा दिखाई देता है इसलिए इसका उपयोग दैनिक जीवन में बहुत सी जगों पर होता है जैसे जो गाडियां हम चलाते हैं उन गाडियों में जो साइड मिरर लगा होता है उसमें चालक याने की ड्राइवर पीछे से आने वाली गाडियों को देख सकता है वो जो मिरर यूज होता है वो जो दर्पण है वो उत्तल दर्पण होता है बिल्कुल इसी प्रकार रास्तों में कई बार अंधे मोड़ा आ जाते हैं अंधा मोड़ियाने जहां से दूसरी तरफ से आने वाली गाड़ियां हमें न दिखाई दे वहाँ भी एक बड़ा असा मेरर आपने देखा होगा वो भी उत्तल दर्पण ही होता है बच्चों आपको एक बात बताओं यदि आपको अपनी इमेज अपना प्रतिविम मज़ेदार तरीके से देखने हैं तो आप विज्ञान केंद्र जाएं वहाँ पे अलग-अलग प्रकार के दर्पणों में आप अपने प्रतिविम को बड़े मज़ेतार तरीके से देख सकते हैं